नकली सामान की लाइव जांच आपको समझाएंगे, दिखाएंगे, ताकि आप सावधान हो जाएं और जब मिठाई, घी, पनीर किसी भी ट्रस्टेड दुकान से आप लें तो आपको पता हो कि हाँ भाई ये सही सामान बेच रहा है। सबसे पहले वो चीज जो हमारी जिंदगी से अलग नहीं हो सकती है, दूध। बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक हर कोई दूध पीता है। कोई दूध वाले से दूध लेता है, कोई पैकेट का दूध लेता है, कहीं कोई डेयरी से जाकर दूध लेकर आता है। दूध के बिना काम नहीं चलता है। बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक चाय, कॉफी, दही जमानी है, पनीर, तमाम चीजों में दूध का इस्तेमाल होता है। तो सवाल यह है कि त्योहारों के सीजन में जब दूध की डिमांड इतनी बढ़ जाती है, क्योंकि मावा चाहिए, पनीर चाहिए, दही चाहिए, तो सप्लाई तो उतनी ही हो रही है, तो उस डिमांड को पूरा करने के लिए क्या मिलावट हो रही है और इसे पहचाने तो कैसे पहचाने? तो सबसे पहले आपको बताते हैं नकली मिलावटी दूध। समीर जी, हम चाहेंगे कुछ ऐसे टेस्ट बताइए जो केमिकल के साथ हों और बिना केमिकल के भी अगर कुछ तरीके हों घर में छोटे-छोटे जो नेकेड आई से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, वो भी बताइए।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वैसे तो लैब में सभी तरह की जांच हो जाती है, पर घर पे कुछ आसान तरीके क्या है जिनके ज़रिए हम पता कर सकते हैं। आपने सबसे पहले दूध के लिए पूछा। देखिए, दूध में जैसे सबसे ज़्यादा मिलावट की जाती है, दूध में ज़्यादातर मिलावट की जाती है स्टार्च की। तो फिलहाल अभी जैसे हमारे पास ये दूध का सैंपल है, हम इसको देखते हैं। देखिए, लैब में तो हमारे पास इस तरह से टेस्ट ट्यूब होती है, पर आपको टेस्ट ट्यूब की ज़रूरत नहीं है, आप घर में किसी ग्लास में भी कर सकते हैं। जैसे कांच, हाँ, कोई भी कटोरी है, कोई भी स्टील की कटोरी, ऐसा करके इसमें जैसे हमने दूध का सैंपल ये लिया और दूध के सैंपल के बाद इसमें एक क्या है दूसरी चीज़, एक आयोडीन।
मतलब कांच की कोई भी कटोरी, कांच की हो या स्टील, कांच
आयोडीन किसी भी केमिस्ट शॉप पे बहुत आराम से मिल जाता है, तो आप ये आयोडीन का सोल्यूशन अपने पास रख सकते हैं। अब इसमें हम देखेंगे कि देखिए आयोडीन की कुछ बूंदें अगर हम इसके अंदर डालते हैं, सबसे पहले ये हमने इसमें दूध का सैंपल लिया है और इसके अंदर हम ये आयोडीन की कुछ बूंदें डाल रहे हैं और इसके बाद हम इसको एक बार चेक करेंगे दूध को। तो देखिए, अगर ये हल्का ऐसा येलोइश रहता है तो इसका मतलब दूध ठीक है। और अभी फ़िलहाल हम एक, हमारे पास एक दूध का सैंपल और है जिसको, जिसमें हमने कुछ मिलावट है, वो तैयार किया है।
जिसमें मिलावट है।
दूसरा दूध का सैंपल मैं आपको ग्लास में डालता हूँ कि घर पे आप कैसे कर सकते हैं, कि जैसे आप किसी भी तरह का पानी पीने का ऐसा ग्लास वगैरह ले सकते हैं, इसमें आप सैंपल डालेंगे, इस तरह से सैंपल आप डालिए और सैंपल डालने के बाद आप इसके अंदर फिर से जो मैंने आपको बात की आयोडीन, जो कि आपको आसानी से मिल जाता है, आयोडीन की इसमें कुछ आप बूंदे डालेंगे ऐसा, ये आयोडीन का हो गया। हम इस तरह के ड्रॉपर भी आपको केमिस्ट शॉप पे मिल जाते हैं, ऐसे ड्रॉपर की आप हेल्प ले सकते हैं और इस ड्रॉपर से हम इसको फिर से फिल करेंगे और ड्रॉपर की कुछ बूंदे एक बार हम ग्लास ऊपर उठा के दिखाते हैं आपको किस तरह से ये ड्रॉपर इसमें हम इसमें मिक्स करेंगे।
तो देखिए इस तरह से अगर मिलावटी आपका दूध होगा, क्योंकि दूध के अंदर ज़्यादातर स्टार्च की मिलावट की जाती है, तो इस तरह से डार्क कलर आपको आएगा। और अभी जैसा हम देख रहे थे कि जो आपका दूध ठीक है जी जी, वो येलो का कलर होगा।
यानी जो आपने टेस्ट ट्यूब में था जो ठीक था वो येलो कलर का रहा। जी।
तो बिल्कुल कलर में देखिए पर्पल सा और डार्क कलर है, ये मिलावटी दूध है जिसमें स्टार्च की मिलावट होती है। ये तो ग्लास आप जैसे घर में बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो मिल्क का एक तो सबसे ज़्यादा मिलावट की बात की जाती है।
और क्या कुछ जैसे ठीक है आयोडीन नहीं है, बस मुझे देख के पता लगाना है, तो वो कई लोग कहते हैं कि ड्रॉप रखिए फ्लो हो जाए, क्या वो ड्रॉप टेस्ट भी होता है?
हाँ हाँ एग्जैक्टली, तो उसमें ड्रॉप में बेसिकली क्या है कि आप जैसे इस पे थोड़ा सा आप अपना इस तरह से इसको ड्रॉप कुछ डालेंगे, थोड़ा आप चेक कर सकते हैं स्पून से, और धीरे धीरे आप ये देख रहे हैं, ये देखिए जो ड्रॉप है, अगर ड्रॉप अगर पीछे थोड़ा सा निशान छोड़ रहा आपका, तो इसका मतलब उसमें पानी नहीं मिला हुआ ज़्यादा। अभी जैसे इसमें देख रहे हैं तो ये इसमें छोड़ रहा, पर अगर इसमें पानी की मिलावट होगी दूध के अंदर तो ये एकदम से नीचे चला जाएगा। और पीछे अभी देख रहे हैं हम, जैसे ये दूध सही है तो इसके अंदर आप देख रहे हैं एक लाइन बनी हुई है ये वाला, तो ये ये पानी।
ठीक है, और अगर इसी प्योर दूध में मैं थोड़ा सा पानी मिला दूं तो?
हाँ, तो अब जैसे अगर हम इसके अंदर पानी, अब थोड़ा सा इसमें ग्लास में हम दूध डाल के देखते हैं और इसमें अगर पानी की मिलावट रहेगी कुछ, और अगर हम फिर इसको अपने पाम पे इसी तरह से हम इसको अगर लेकर देखते हैं, या आप हाथ के बैक साइड में इस तरह से थोड़ा सा डालेंगे तो आप देखेंगे कि वो थोड़ा एकदम से जाएगा दूध, बल्कि वो स्लो जा रहा था इसमें, और इसके बाद ये दूध निशान छोड़ेगा नहीं आपका। आप देख रहे हैं, देखिए बिल्कुल ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है, तो इसका मतलब इसमें पानी की मिलावट की गई है।
ट्रांसपेरेंट है बिल्कुल।
तो पानी और स्टार्च जो कि कॉमन है वो आप इस पर जांच सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप देखें तो देखिए ज़्यादातर अभी क्योंकि फेस्टिव सीज़न आ रहा है और दूध से बने हुए जितने भी प्रोडक्ट होते हैं ज़्यादातर, जैसे खोया हो गया, खोए के अंदर हम सबसे ज़्यादा मिला
जी, लेकिन नकली दूध बनाने में कई बार रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल करते हैं, तो रिफाइंड ऑयल तो दूध से भी महंगा होता है, तो ये क्या कॉन्सेप्ट है? थोड़ा अजीब लगता है कि भाई दूध जो है आपका अगर 50 60 70 रुपए लीटर है, रिफाइंड ऑयल जो है आपका आ रहा है भाई 120 140 कम से कम, खराब से खराब।
एग्जैक्टली, तो देखिए ऑयल के अंदर भी कई तरह के और दूसरे भी ऑयल होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा सस्ते होते हैं। तो जब भी कोई मिलावट की जाती है तो उससे जो सस्ते लेवल की चीज़ होती है उसी का मिलावट किया जाता है।
तो दूध को सफ़ेद करने के लिए भी क्या रिफाइंड ऑयल जो है वो इस्तेमाल किया जाता है?
तो दूध को सफ़ेद करने के लिए एक तो डिटर्जेंट का इस्तेमाल किया जाता है और दूसरा यूरिया का इस्तेमाल किया जाता है। डिटर्जेंट भी आप आराम से उसी दूध में सल, आ, आप ध्यान से देख सकते हैं। जैसे आपने एक ग्लास के अंदर आप जैसे ही दूध का सैंपल लेंगे, दूध के सैंपल लेने के बाद आप उसको जैसे मिक्स करेंगे, अगर उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बबल आ रहे हैं ऐसे झाग, क्योंकि दूध में नेचुरल झाग थोड़े कम होते हैं पर उसमें ज़्यादा आएगा, तो वो डिटर्जेंट की मिलावट भी उसमें कर सकते हैं।
हम्म। और अगर यूरिया की है तो?
यूरिया के लिए फिर वो स्पेशल लैब में जांच होगी, पर आमतौर पे हाँ जी, डिटर्जेंट एंड ऑयल, ये हाँ ऑयल भी आपको लैब में ही करना पड़ेगा, बट आमतौर पे ज़्यादातर जैसे गाढ़ा करने के लिए उसमें स्टार्च की मिलावट होती है पहले लेवल पे, और पानी कैसे आपको बताया कि अगर पानी मिला हुआ है कि नहीं।
यानी कि स्टार्च और डिटर्जेंट और ऑयल, ये आप घर पे कर सकते हैं। अच्छा, ऑयल भी लैब में।
इसके अलावा आपके कुछ एक दो और जैसे एस वगैरह हो गया, पर उनसे हम घी की टेस्ट कर सकते हैं। दूध के लिए हम स्टार्च टेस्ट कर सकते हैं।
आयोडीन, तो ये आयोडीन के बहुत महंगा होगा या
यस यस आ, नहीं, ये सौ डेढ़ सौ रुपये का बहुत ही सस्ता सा एक केमिकल है जो बहुत इजीली आपको आसानी से मिल जाएगा, बहुत आसानी से।
आसानी से मिल जाएगा? चलिए, तो कम से कम अगर दूध में, आपके दूध में स्टार्च की मिलावट है, पानी की मिलावट है, डिटर्जेंट की मिलावट है, तो वो तो आप घर बैठे जांच सकते हैं। लेकिन अगर ये मिलावट रिफाइंड, जो खराब तरह के रिफाइंड ऑयल होते हैं उनकी है, या फिर ये मिलावट जो है फिर फर्दर और दूसरे केमिकल्स यूरिया की है, तो फिर आपका लैब टेस्ट जरूरी हो जाता है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। अगली आ, हम चीज़ जो पनीर, भाई वेजिटेरियन हिंदुस्तानी होते हैं और पनीर जब तक ना हो तब तक डिशेस और त्योहार पूरे नहीं होते हैं। डिनर पे बुलाए तो भी पनीर चाहिए, त्योहार है तो भी पनीर चाहिए, लेकिन पनीर जो है वो भी आ, लगातार अडल्ट्रेड हो रहा है। बड़े से बड़े ब्रांड जो हैं वो भी उसको कॉम्पनसेट करने में नाकामयाब हो रहे हैं। बताया जा रहा है कि छोटी बड़ी दुकानें, डेयरी, हर जगह से लिया हुआ पनीर जो है उसमें कुछ ना कुछ दिक्कत हो रही है और ये त्योहारों के सीजन में ज्यादा बढ़ जाती है। तो समीर जी, पनीर को कैसे आइडेंटिफाई करना है?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, पनीर के लिए भी इसी तरह से हम एक बार टेस्ट ट्यूब ले रहे हैं, आप टेस्ट ट्यूब की जगह कुछ और भी ले सकते हैं।
पनीर में मिलावट किस चीज की करते हैं आमतौर पे?
पनीर के अंदर भी कई तरह की मिलावट, पनीर में भी ज़्यादातर स्टार्च की ही मिलावट की जाती है। तो जैसा हम इसके अंदर देखेंगे कि हम पनीर का सैंपल लेते हैं और पनीर के सैंपल को भी इस तरह से आप टेस्ट ट्यूब में डाल लीजिए या घर में आप ग्लास में डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा सा आप अगर गर्म पानी या किसी भी तरह का पानी भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। तो जैसे हम इसमें पानी थोड़ा सा मिक्स करते हैं और पानी मिक्स करने के बाद थोड़ा सा आप इसको हिला लीजिए, क्योंकि आप ये देखिए कि पनीर वगैरह थोड़ा सा सॉलिड पार्टिकल होता है, थोड़ा सा आप उसका पार्ट लेंगे, ऐसे ही ग्लास या कुछ भी हो आप उसको पूरा अच्छे से हिलाएंगे। हिलाने के बाद जैसे ये पनीर या जो भी मिक्स हो गया, मिक्स होने के बाद वही सेम आयोडीन आपका बहुत यूज़फुल है, इसको आपको घर पे रखना चाहिए किसी भी तरह की अडल्ट्रेशन को जानने के लिए। तो पनीर इसको फिर से हम ऐसे ड्रॉपर की सहायता से आप इसमें ये लेंगे और जैसे ये सैंपल है, हमने पनीर को इसमें मिक्स कर लिया, पनीर के कुछ एक टुकड़े को, और उसके बाद हम इसमें जैसे डालेंगे। तो फ़िलहाल इस पनीर के अंदर इसका अगर कलर चेंज हो रहा है, देखिए ये कलर, ये कलर चेंज हो रहा है इसका, एक हम नॉर्मल वाला भी लेते हैं तो कलर चेंज हो रहा है तो इसका मतलब इसके अंदर वही आपको बताया, डार्क अगर आपका ब्राउनिश कलर आ रहा है, ब्लू कलर आ रहा है, तो इसका मतलब इसके अंदर मिलावट है।
ये हो रहा है, ये हाँ
दूसरा हम एक और पनीर का सैंपल, हाँ तो पनीर, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, तो पनीर का हम एक और सैंपल लेते हैं, जिस तरह से ये पनीर का सैंपल,
नहीं ये तो खोया है, ये ये पनीर है जी, ये रहा पनीर। तो पनीर में मिलावट होगी, स्टार्च की होगी,
हाँ जी, पनीर में आमतौर पे ज़्यादातर स्टार्च की ही मिलावट।
और एक जो रबड़ जैसा खिंचा हुआ पनीर होता है जो पानी में डालते के साथ एकदम आ, वो रबड़ जैसा हो जाता है, या फिर उसके अंदर जो है आप पाएंगे कि एकदम स्पॉन्जी हो जाता है वो वो क्या होता है?
एग्जैक्टली, तो हाँ जी हाँ जी हाँ जी, तो उसके अंदर भी कुछ इस तरह के माइक्रोप्लास्टिक्स वगैरह भी कई बार, यस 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 बिल्कुल, जैसे चीनी के अंदर भी माइक्रोप्लास्टिक्स इस्तेमाल किया जाता है।
माइक्रोप्लास्टिक्स भी।
तो अब इसमें जैसे हमने ये पनीर का एक और सैंपल लिया है और इस पनीर के सैंपल में आप देखिए इस तरह से थोड़ा सा उसके आप छोटे टुकड़े करके और उसमें डालिए और उसके बाद आप इसके अंदर पानी डालेंगे थोड़ा सा। और पानी डालने के बाद वही सेम प्रोसेस, हमने अभी एक पनीर का देखा सैंपल, उसमें स्टार्च मिक्स हमें मिला है। ऐसे आप उसको हिला लीजिए थोड़ा, अगर थोड़ा गर्म पानी रहेगा तो और भी बेहतर रहेगा। ये देखिए ये पनीर का आपका सैंपल आ गया। इसके बाद फिर से हम इसके अंदर आयोडीन की कुछ बूंदें डालेंगे और ये बूंदें डालने के बाद आप, अच्छा इसमें एक चीज़ हमें ध्यान रखना, देखिए अगर कलर आपका ऐसा येलोइश आता है, येलोइश आता है तो मतलब ठीक है ये, पर अगर आपका डार्क कलर आता है, जैसा हमने अभी आपको बताया कि डार्क, हाँ ब्लूइश टोन पे, हाँ एग्जैक्टली, तो वो मिलावट है।
आयोडीन, जो ब्लूइश टोन पे है या ग्रेइश टोन पे है,
सेम दूध के अंदर भी आपको इस तरह का कलर दिखाई देगा, मतलब मिल्क प्रोडक्ट आप कोई भी टेस्ट करते हैं आप कोई, yes yes yes, तो आप ये देखिए ये फ़र्क आपको साफ नज़र आ रहा है।
तो iodine is a one stop solution milk product.
इसमें ये मिलावटी पनीर है जिसके अंदर स्टार्च मिला हुआ है जो कि आपका ब्लूइश कलर होगा, डार्क कलर होगा। और दूसरा ये जो आपका शुद्ध पनीर रहेगा जिसमें स्टार्च की मिलावट नहीं है, आमतौर पे जो ज़्यादातर देखी जाती है, ये आपका येलोइश कलर रहेगा। तो ये आपका मेनली हम पनीर के लिए ज़्यादातर यही टेस्ट करते हैं।
तो ये तो पनीर की बात हुई, लेकिन आप कह रहे हैं माइक्रो प्लास्टिक्स भी पनीर में इस्तेमाल होती हैं, जो हम कई बार देखते हैं बाजार से पनीर लेकर आए हैं और उसके अंदर जैसे ही पानी में डाला है, सब्जी में डाला है, तो छेद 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 स्पॉन्ज की तरह से दिखने लगते हैं।
जी
वो क्या होता है?
हाँ, तो देखिए उसमें बहुत तरह के अडल्ट्रेशन होते हैं। ऐसा फिर फर्दर आगे आपको लग रहा है क्योंकि कई चीज़ें तो आप टेक्सचर से ही जान सकते हैं। आप जैसा आपने बात किया पनीर बहुत ज़्यादा इस तरह का टाइट लग रहा है, आप उसको जब स्ट्रेच कर रहे हैं तो उसके लिए फर्दर आपको फिर कंप्लेंट करनी है, एफएसएसआई में वो सैंपल जाएगा और उसमें जाँच की जाएगी कि क्या है।
कंप्लेंट्स करनी,
घर पर आप आमतौर पर ज़्यादातर स्टार्च का टेस्ट कर सकते हैं।
स्टार्च का टेस्ट कर सकते हैं।
जी जी जी
चलिए, तो पनीर हो गया, दूध हो गया, और उसके बाद दिवाली है और मावा। घर पे मिठाई बनाएंगे या बाजार से लेकर आएंगे, मावा खोया जिसे कहते हैं, ये एसेंशियल पार्ट है, ये चाहिए ही चाहिए। और सबसे ज्यादा मिलावट जो है वो मावे के अंदर ही हो रही है। देश भर से अगर कहीं खबरें आ रही हैं तो उसमें यही कहा जाता है कि भाई मावा पकड़ा गया, मिलावटी मावा पकड़ा गया। एक लीटर दूध से सिर्फ 200 ग्राम मावा बनता है, पांच लीटर दूध से जो है एक किलो मावा तैयार होता है। दिल्ली में मावे के औसतन दाम तीन सौ रुपए प्रति किलो है, जबकि देश में दूध की कीमत औसतन साठ लीटर है। ऐसे में एक किलो मावा बनाने में तीन सौ रुपए का तो खुद आपका खर्चा ही आ जाएगा। इसके बाद आप जाहिर सी बात है गैस पे बनाएंगे, कोयला भट्टी, कहीं से भी लेबर का खर्चा, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा अगर आप भेजेंगे तो क्या आप खुद सोच के देखिए, व्यवहारिक सोच कर देखिए, क्या तीन सौ रुपए किलो में आपको मावा मिल सकता है? तो कहीं ना कहीं मिलावट तो जरूर है। तो ये मावे की जो मिलावट है, क्योंकि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, तो मावे की जो मिलावट है वो कैसे पकड़े आदमी?
बिल्कुल। हाँ, तो देखिए मावे का ज़्यादातर इस्तेमाल और जैसे फेस्टिव सीज़न के अंदर कंजप्शन, जी हाँ, तो मावे के अंदर भी ज़्यादातर मिलावट स्टार्च की होती है।
और माले सबसे पहले मावे में मिलावट किस चीज की होती है?
स्टार्च कई फॉर्म में हो सकता है कि जैसे वो आटा भी हो सकता है, आपका मकई का आटा भी, ऐसे कई तरह के आटे हो सकते हैं।
मैंने सुना आलू।
हाँ, तो आलू भी हो सकता है, आलू का आटा भी हो सकता है, ऐसे कई तरह की, या एग्जैक्टली, तो आलू आ, आ, इसमें भी सभी तरह के स्टार्च के कई तरह के डिफरेंट फ्लेवर्स मावे के अंदर ऐड हो जाते हैं।
अच्छा,
तो हम जैसे मावे को टेस्ट करके देखते हैं, पहले हमने मावे का सैंपल लिया है, ये मिला मिलावटी मावा एंड इसमें इसी तरह से आप ग्लास में या किसी भी टेस्ट ट्यूब के अंदर आप वो डाल लेंगे और डालने के बाद आप उसके अंदर थोड़ा सा आप पानी मिक्स करेंगे और पानी मिक्स करने के बाद थोड़ा उसको जैसे अभी बात किया था प्रोसेस वही सेम रहेगा।
ये मिलावटी मावा है जो आप
आप जो भी दूध दूध से बनी चीज़ों के लिए करते हैं, इसको थोड़ा सा आपने मिक्स किया और मिक्स करने के बाद जैसे अब तो आपको सभी को नाम भी याद हो गया, आप आयोडीन आप इसमें मिलाइए, आयोडीन की कुछ बूंदें आप मिलाएंगे और अगर इसका कलर में चेंज आ रहा है
आयोडीन, यानी अगर इसमें आलू की, आटे की, कॉर्नफ्लावर की आ, वो मिलावट होगी स्टार्च की, तो ये सिर्फ आयोडीन से ही ये चारों तरह की मिलावट जो है आयोडीन से पकड़ी जाएगी।
जी हाँ। हाँ, और भी स्टार्च में कई तरह की चीज़ें हो सकती है, जैसे हमने चार पांच नाम लिए, इस तरह के कुछ और भी, पर कॉमनली यही मिलाए जाते हैं आलू जी हाँ, तो कॉस्टली नहीं मिलाते, जो जो सस्ता पड़ता है ज़्यादातर वही मिलाते हैं।
अच्छा, सिंगाड़े का आटा, शकरकंदी, हालांकि कॉस्टली भी होते हैं, ये भी मिलाए जाते हैं।
तो ये मिलाने के बाद आप देखेंगे कुछ ही सेकंड के अंदर इसका कलर बदल जाएगा, डार्क कलर का कलर हो जाएगा आपका, डार्किश ब्लू टाइप का।
अच्छा, कुछ चीजें हम देख रहे हैं हल्की ब्लू हो रही हैं, हल्की ग्रे हो रही हैं, और ये तो बिल्कुल ब्लैक हो गया, तो यानी इसमें मिलावट ज्यादा है।
एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही पहचाना कि जिसके अंदर अगर कलर बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है तो इसके मत, मतलब उसके अंदर स्टार्च की मिलावट ज़्यादा है। कई बार थोड़ा स्लाइटली लाइट रहेगा तो उसके अंदर स्टार्च की मिलावट कम है। तो अभी हम एक और खोया का सैंपल लेते हैं, जैसे कि ये खोया का सैंपल है और खोया का सैंपल को इसमें आपने थोड़ा सा डाला और डालने के बाद वही सेम प्रोसेस और फिर इसके बाद इसके अंदर आयोडीन की कुछ बूंदें डालेंगे। तो जैसा हमने आपको बात की थी कि जो नॉर्मल सैंपल रहेगा आपका, जो ठीक होगा, जिसमें मिलावट नहीं होगी, उसका कलर आपका येलोइश रहेगा, उसका कलर उस तरह से डार्क कलर नहीं होगा। तो जैसे हमने इस खोए के अंदर डाला, ये खोए का सैंपल ठीक था, इसका कलर जिस तरह से हल्का आप ये देख रहे हैं, तो ये हमने ये सैंपल आपका आ, आप देख सकते हैं बिल्कुल इसके अंदर डिफरेंस। ये देखिए खोए के दो सैंपल।
वो कितना डार्क है, मतलब पूरा।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो इसमें जिस तरह से स्टार्च की कई तरह के जो आटे जो हम बात कर रहे थे वो मिलावट इसके
चूना भी मिलाते हैं, तो वो भी क्या आयोडीन से ही पकड़ा जाएगा या किसी और चीज से?
आ, चूने के लिए फिर दूसरा आपका वो आपको लैब के अंदर सैंपल भेजना पड़ेगा, हम हम घर पे नहीं कर सकते उसकी जांच।
क्या क्या इस्तेमाल करना होगा? लैब, मतलब हम ठीक है, मतलब वो केमिस्ट के पास कोई ऐसे केमिकल नहीं मौजूद होगा।
एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल, उसके लिए कोई आ,
अच्छा, ये बताइए, लड्डू गणपति जी को बहुत पसंद है, और क्या लड्डू में भी मिलावट हो सकती है? चलिए आदमी सोचे कि भाई ठीक है, पनीर वाली यानी कि छेना की मिठाई नहीं खाएंगे इस दिवाली, और इस दिवाली हम खोए की मिठाई भी नहीं खाएंगे, लड्डू सेफ है?
देखिए लड्डू में क्या होता है कि लड्डू में कई और भी चीज़ें मिलाई जाती है कि जैसे प्रिजर्वेटिव हो गया, कलर उसके अंदर मिलाया गया, तो जैसे लड्डू का कलर हम देख रहे हैं कि इस तरह का कलर है ये आपका, और अब इसमें क्या है कि इसमें भी स्टार्च की मिलावट हो सकती है, पर जैसे स्टार्च का हमने देखा कि कलर सफ़ेद है, पर वो इसमें मिला के कलर मिला दिया जाता है ताकि वो इसी तरह एग्जैक्टली, तो इसकी प्रिपरेशन के अंदर मतलब स्टार्च को मिक्स कर दिया और और बिल्कुल बिल्कुल इसको भी हम चेक कर सकते हैं।
मतलब पहले स्टार्च मिलाया, फिर कलर मिलाया। चेक करें कि ये लड्डू खाने लायक है कि नहीं।
तो इसी तरह से लड्डू का भी प्रोसेस सभी का सेम रहेगा। आप ग्लास वगैरह कोई भी ऐसा कटोरी कुछ भी आप इस्तेमाल कर लीजिए घर में, जो भी आपको आसानी से उपलब्ध है, और सेम उसके अंदर उसी तरह से थोड़ा अगर आप वार्म वाटर डालेंगे, गर्म पानी डालेंगे, हाँ ज़्यादा बेहतर है क्योंकि वो घुल जाता है उसके अंदर और स्टार्च होता है वो आराम से उसके अंदर अलग से नज़र आ जाता है स्टार्च, इस वजह से हम गर्म पानी की बात करते हैं।
गर्म पानी ज़्यादा बेहतर है,
जैसे हमने ये सैंपल डाला, अब इसमें आप ये देखिए कि लड्डू में ये वाइट वाइट आ रहा है, तो ये वाइट वाइट आ रहा है तो इसका मतलब ऑलरेडी पहले से ही नज़र आ रहा है कि इसमें स्टार्च मिला हुआ है। देखिए हमने अभी कुछ मिलाया नहीं, अभी हमने कुछ डाला नहीं है क्योंकि इसमें और ऑयल भी हो सकता है, बट ज़्यादातर अगर वाइट कलर इस तरह से आ रहा है, मिल्की वाइट टाइप का, तो इसका मतलब ये स्टार्च।
मतलब अभी कुछ डाला नहीं है, तो ये ऑयल भी तो हो सकता है, नहीं? अच्छा, तो यानी कि ये नीचे आपका लड्डू है और ऊपर जो आ गया वाइट वाइट, जब स्टार्च पानी में घोलते हैं वैसा ही घोल तैयार हो गया,
हाँ हाँ यस यस, ऐसा ऐसा ही तैयार हो रहा है ना। ये तो पहले से हमें लग रहा है, बट अब इसमें और इसको फर्दर हम कंफर्म करने के लिए बिल्कुल आप आयोडीन डालेंगे।
मतलब कंफर्म करना है।
अगर आयोडीन के बाद इसका कलर डार्क हो जाता है तो इसका मतलब फिर इसमें कुछ ना कुछ,
ओह, ये तो डार्क हो गया।
हाँ जी हाँ जी, तो ये डार्क कलर हो रहा है तो इसका मतलब हम आ, समझ सकते हैं कि इसके अंदर स्टार्च की मिलावट है। स्टार्च किसी भी फॉर्म में, अब कौन से स्टार्च की मिलावट है वो फर्दर आगे उसमें टेस्ट किया जाता है। और सेम इसी तरह से लड्डू की बात की, लड्डू के साथ साथ हम बर्फ़ी भी अगर आप कहें तो हम दिखा दें चेक करके।
चलिए ठीक है, चलिए I hope barfi safe हो, नहीं तो फिर इस दिवाली मिठाई क्या खाएंगे। <laughs> चलिए बर्फी खा आ, का, का देखते हैं कि खा सकता है कि नहीं कोई।
चलिए ठीक है ठीक है, तो बर्फ़ी के लिए भी इसी तरह से तो आ, एक बार हम थोड़ा सा ये भी बता दें क्योंकि दर्शक बार बार सोच रहे हैं कि इस तरह की टेस्ट ट्यूब नहीं, आप ऐसा ग्लास भी ले सकते हैं।
अच्छा, मतलब कुछ भी घर में स्टील वगैरह कोई भी बर्तन हो चलेगा, जरूरी नहीं कांच का भी हो।
हाँ हाँ कुछ भी, एग्जैक्टली, कोई भी, बिल्कुल बिल्कुल। तो इसमें जो भी आपका बर्फ़ी पेड़ा किसी भी तरह का कोई सैंपल हुआ वो आप इसमें लेंगे और उसके बाद आप इसके अंदर ये डाल देंगे और इसको करने के बाद आप किसी भी तरह की कोई भी, जैसे घर में चम्मच वगैरह का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और उसको थोड़ा अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद फिर आपको इसके अंदर, और अगर आप थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे तो ये और अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ये आप देख रहे हैं, ये आपने इसमें डाला और ये डालने के बाद आप फर्दर इसका जो भी है आयोडीन टेस्ट करेंगे। तो देखिए इसमें हम देख रहे हैं ये फिर भी हमें वही येलोइश कलर आ रहा है, येलोइश कलर आ रहा है मतलब हल्का लाइट, तो मतलब ये बर्फ़ी ठीक है हमारी, इसमें स्टार्च की मिलावट नहीं है जो हम स्टार्च टेस्ट कर रहे हैं। और जबकि अभी हमने आपका जो लड्डू टेस्ट किया था, देखिए लड्डू में कितना एकदम आपका डार्क आ गया और बर्फ़ी में ये येलोइश, तो लड्डू का भी बर्फ़ी फिर जी
चलिए, तो बर्फी सेफ है अभी फिलहाल। जो हमारे पास बर्फी और लड्डू हैं उसमें लड्डू तो फेल हो गया है, लेकिन बर्फी पास हो गई है।
जी जी बर्फ़ी पास हो गया,
चलिए ठीक है, एक तो ये हो गया, लेकिन मिठाइयों पे चांदी का वर्क भी लगा रहता है, तो उसका कोई हमारे पास सोल्यूशन होता है कि भाई उसको आइडेंटिफाई करना, क्योंकि कई लोग कहते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, तो देखिए अगर उसकी जगह अगर एल्यूमिनियम का इस्तेमाल हो गया तो एल्यूमिनियम हमारी सेहत के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है, हमारे डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए।
नहीं, मेरे को कैसे पता चलेगा कि दिखने में तो दोनों सेम है?
हाँ एग्जैक्टली, तो आप जैसे उसके ऊपर से थोड़ा सा अगर उतार के देखेंगे, क्योंकि ये बहुत ही थिन होता है, बहुत ही पतला, जो ओरिजिनल हम जिसकी बात करते हैं, हाँ जी, आप इसको बिल्कुल बिल्कुल इस तरह का होता है।
जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही आता है।
आप इसे हाथ में लेके देखिए, आप इसको हाथ में लेके रब करके देखिए एक बार, आपको ओरिजिनल ऐसे ही पता लगेगा। आप हथेली पे अच्छे से रगड़ेंगे ना, जैसे आप मिठाई पे से इसको उतारते हैं और इसको आप ऐसे रब करेंगे तो ये मतलब बहुत इजीली जैसे ये रब हो जाएगा हाथों से और आपका डिसअपियर हो जाएगा इस तरह से।
ओके। हम्म हम्म ओके, तो असली है अगर डिसअपियर?
ये असली है, अगर डिसअपियर हो गया, आपका गायब हो गया और हाथ से चला गया तो मतलब वो असली है, ठीक है। बट अदरवाइज वैसे हम एल्यूमिनियम की बात करें तो इस तरह का एल्यूमिनियम आप ये देखिए ना, फॉइल पेपर और इस तरह का वो इस्तेमाल करते हैं ऐसा।
हम्म
अब इसको आप कुछ भी करेंगे, हाँ इसका इसका छोटा भी आपका वर्जन होगा, वो इस तरह से कुछ बन जाएगा हाथ में बॉल सी, बट वो डिसअपियर हो जाएगा पूरा, तो डिसअपियर हो जाएगा।
पर ये शायद मोटा है तो इसलिए नहीं रब हो रहा होगा, तब भी नहीं होगा। चांदी होगा तो डिसअपियर हो जाएगा, और अगर एल्युमिनियम होगा तो चाहे हाथ में कुछ निशान छोड़े वो कुछ ना कुछ या बॉल जैसा बन जाए।
बॉल जैसा कुछ थिक पार्टिकल जैसा कुछ बनेगा वो वो मतलब आपको फील होगा ऐसा हाथ में आप उसको फील कर सकते हैं, जैसा ऐसा कुछ आपको लगेगा उसमें अगर वो एल्यूमिनियम है तो, एंड दैट इज़ वो बहुत बहुत आपके शरीर के लिए नुकसानकारक है।
चलिए, तो हमने आपको सावधान किया है यहाँ पर दूध की मिलावट से, उसके बाद हमने बात की है पनीर में मिलावट से, फिर बात आई लड्डू की मिलावट और खोए की मिलावट, बर्फी की मिलावट, और साथ ही जो मिठाइयों को सुंदर खूबसूरत बनाने के लिए चांदी का वर्क जो है वो लगाया जाता है, तो कहीं वो एल्युमिनियम या किसी और धातु का तो नहीं है, तो उसे कैसे आइडेंटिफाई करना है ये अब तक हमने अपने मिलावट के लाइव टेस्ट में आपको बताया। अब आगे बात होगी घी की, क्योंकि नकली घी भी बड़ी तादाद में पकड़ा जा रहा है त्योहारों के इस सीजन में। साथ ही बात करेंगे मसालों की, क्योंकि बड़े से लेकर छोटे पंसारी की दुकान तक के मसाले जो हैं वो भी अडल्ट्रेड पाए जा रहे हैं, और बटर जिन लोगों को पसंद है उनके लिए भी आगे के कुछ टेस्ट जो हैं बेहद इंपॉर्टेंट है।